हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर टेन photosynthesis का पार्ट फोर। अगर अभी तक आपने पार्ट थ्री विजिट नहीं किया है तो इस कार्ड पर क्लिक करके पहले पार्ट थ्री विजिट कर सकते हैं। पार्ट फोर में अपन स्टार्ट करेंगे Dark Reaction. पार्ट थ्री में अपन ने क्या की थी, लाइट रिएक्शन, जो कि साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफास्फोराइलेशन के फॉर्म में प्रोसीड करती है। और उस पार्ट के एंड में, मतलब लाइट रिएक्शन के एंड में, एसिमिलेटरी पावर बोले तो ए टी पी और रिड्यूसिंग पावर बोले तो एन ए डी पी फॉर्म हो जाता है। अब जो अगला पोर्शन होगा वो क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में होता है, जिसे अपन क्या कहते हैं, Dark Reaction. तो Dark Reaction जो थी वो डिस्कवर्ड की थी किसने, ब्लैकमैन ने, इसलिए इसे ब्लैकमैन रिएक्शन भी कहते हैं। It is the second part of photosynthesis which is light independent part. देखो ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, Dark Reaction का ये मतलब नहीं है कि वो डार्क में बोले तो अंधेरे में ही होता है या नाइट में ही होता है, ऐसा नहीं है। Dark Reaction का मतलब है ये लाइट इंडिपेंडेंट है, लाइट हो ना हो इसका कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो photosynthesis में लाइट की रिक्वायरमेंट क्यों है, क्योंकि वो एनर्जी देता है, तो वो तो अपन ने लाइट रिएक्शन में बना ली, उस लाइट को कैप्चर किया और chemical energy A T P N A D P H two बना ली। अब इस प्रोसेस में उसकी कोई नीड नहीं है, किसकी, लाइट की, क्योंकि अपन कौन क्या यूज करने वाले हैं, ए टी पी और N A D P H two use करने वाले हैं। तो it involve reduction of C O two, और इस प्रोसेस में क्या होगा, सी ओ टू को रिड्यूस किया जाएगा, किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर। और क्या यूज करके, एसिमिलेटरी और रिड्यूसिंग पावर। एसिमिलेटरी बोले तो ए टी पी, रिड्यूसिंग बोले तो N A D P H H plus या N A D P H two produced in light reaction. और ये कहां होती है, स्ट्रोमा में। क्योंकि जो प्लांट सी ओ टू लेते हैं वो सी ओ टू को डायरेक्ट यूटिलाइज नहीं करते, वो सी ओ टू को किस फॉर्म में यूज करते हैं, पहले उसे रिड्यूस करके ग्लूकोज बनाते हैं और फिर यूज करते हैं। इसीलिए इस प्रोसेस को सी ओ टू फिक्सेशन भी कहते हैं, क्योंकि सी ओ टू किस फॉर्म में फिक्स होती है, ग्लूकोज के फॉर्म में। कोई प्रॉब्लम नहीं, आगे बढ़ते हैं। Dark Reaction अलग अलग जो प्लांट्स होते हैं उनमें अलग अलग फॉर्म में प्रोसीड होता है। तो कुछ में Calvin Benson Cycle के, जिसमें मेजोरिटी ऑफ प्लांट्स आते हैं, कुछ में हेचन स्लैक और इस, कुछ में C M crassulacean acid metabolism के फॉर्म में प्रोसीड होता है। तो ये तीन स्टेप नहीं है, जैसे उधर साइक्लिक नॉन साइक्लिक दो तरीके थे, एक दूसरे के साथ में हो सकते थे, अलग हो सकते थे। यहाँ पे जो है ये तीनों साइकिल जो होते हैं वो अलग अलग तरीके से है, ठीक है, तीन अलग तरह के पाथवे है, ठीक है। अपन इन दोनों को बाद में डिस्कस करेंगे, अभी कौन सा स्टार्ट करते हैं, कैल्विन एंड बेंसन साइकिल, जिसे सी थ्री साइकिल कहते हैं। तो ये इस तरीके से जो पाथ प्रोसीड होता है वो Dark Reaction का पाथ कैल्विन एंड बेंसन ने डिस्कवर्ड किया था, इसलिए इसे कैल्विन बेंसन, और साइकिल का मतलब ये एक साइक्लिक फॉर्म में पाथवे चलेगा, ठीक है। अब सी थ्री क्यों कहते हैं वो भी अपन अभी देखते हैं। तो कैल्विन एंड बेंसन ने डिस्कवर किया था और इन्होंने किस पे स्टडी की थी, क्लोरेला पे, कोलेरा पे, सॉरी क्लोरेला पे और सिनेडेस्मस एल्गी पे की थी, ठीक है। तो दो एल्गी थी, कौन सी, क्लोरेला और सिनेडेस्मस एल्गी, उसके ऊपर स्टडी की और स्टडी करने के लिए उन्होंने रेडियो एक्टिव आइसोटोप टेक्निक का यूज किया।
इसके लिए उन्होंने क्या किया, जो सी ओ टू यूज की थी उस सी ओ टू में जो C था वो कौन सा था, नॉर्मल सी ट्वेल्व ना होकर C fourteen radioactive isotope था, ठीक है। और उन्होंने क्या डिस्कवर किया कि इस जो साइकिल जो चलेगा पूरा पाथ चलेगा जिससे ग्लूकोज बनेगा, सी ओ टू फिक्स होगी, उसका जो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, तीन कार्बन का पी जी ए, जिसकी फुल फॉर्म होती है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। और क्योंकि ये थ्री कार्बन का है इसलिए सी थ्री, सी बोले तो कार्बन, थ्री बोले तो थ्री कार्बन, तो थ्री कार्बन का फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनता है इस साइकिल में, इसलिए इसको क्या कहते हैं, C-3 Cycle. और ये डिस्कवरी के लिए इन्हें नोबेल प्राइज भी मिला नाइनटीन सिक्सटी वन में। अब देखो रिक्वायरमेंट क्या है, तो रिक्वायरमेंट वही है जो Dark Reaction में। तो सबसे पहले तो मुझे सी ओ टू चाहिए क्योंकि उसका ही फिक्सेशन करना है। दूसरा मुझे एसिमिलेटरी पावर और रिड्यूसिंग पावर चाहिए, रिड्यूसिंग पावर से इसे रिड्यूस करेंगे ए टी पी से, वो जो डिफरेंट प्रोसेस होंगे उसमें एनर्जी चाहिए होगी, ठीक है। नेक्स्ट सी ओ टू एक्सेप्टर चाहिएगा, प्राइमरी सी ओ टू एक्सेप्टर मतलब जो सबसे पहले क्या करे, सी ओ टू को क्या करे, गेन करे, और जो सी ओ टू बाहर से इस साइकिल में यूटिलाइज होगी उस सी ओ टू को गेन करने वाला सी ओ टू एक्सेप्टर चाहिएगा, जो कि क्या होता है R U B P, ribulose biphosphate. Biphosphate बोले तो दो फॉस्फेट होंगे, और राइबुलोज जो होती है वो फाइव कार्बन की शुगर होती है, तो पांच कार्बन की पांच कार्बन की शुगर पे दो फॉस्फेट लगे हुए, तो वो कौन कौन सी पोजीशन पे लगे हुए हैं, तो वन और फिफ्थ पोजीशन पे लगे हुए, तो राइबुलोज वन फाइव बाई फॉस्फेट। ये जो होता है वो सबसे पहले सी ओ टू को एक्सेप्ट करता है और फिर आगे साइकिल फॉर्म में चीजें बनती रहती है, जिसमें साइड प्रोडक्ट के फॉर्म में ग्लूकोज भी बनेगा बाद में, ठीक है। और क्या चाहिए, इस are you B P पे ये सी ओ टू का प्राइमरी एक्सेप्टर है, तो इस पे सी ओ टू ऐड करने के लिए एक एंजाइम चाहिए जिसको कहते हैं रुबिस्को, जिसकी फुल फॉर्म होती है are you B I S, इधर तक तो है राइबुलोज बाई फॉस्फेट, सी का मतलब है कार्बोक्सिलेज और ओ का मतलब है ऑक्सीजनेज। बोले तो ये जो एंजाइम है, ध्यान से सुनना, वो are you B P पे सी ओ टू भी ऐड कर सकता है और ऑक्सीजन भी ऐड कर सकता है। अब कौन सा करेगा वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि किसकी कंसंट्रेशन ज्यादा है। जनरली ये जो एंजाइम होता है इसकी एफिनिटी सी ओ टू के टुवर्ड्स में ज्यादा होती है और ये are you B P पे क्या ऐड करता है, सी ओ टू ऐड करता है, जो कि अभी होगा। लेकिन कभी कभी कुछ केस में ये are you B P पे ऑक्सीजन भी ऐड करता है, जिसको फोटो रेस्पिरेशन कहेंगे। इसे अपन चैप्टर के आगे के पार्ट में अच्छे से स्टडी करेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी बुक में तो नहीं है लेकिन याद रखना है, क्योंकि ये एक एंजाइम है तो मतलब अ टाइप ऑफ प्रोटीन है। तो अगर अपन को पूछे कि मोस्ट एब्यूडेंट प्रोटीन कौन सा होता है पूरे अर्थ पे, किसी भी प्लांट एनिमल कुछ भी, तो कौन सा होता है, रुबिस्को एंजाइम ही होता है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखो, और फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या बनता है, थ्री पी जी ए। और जो अपना मेन मोटिव है क्या बनाना, ये पूरा साइकिल कराकर अपन बनाना क्या चाहते हैं, सी ओ टू को किस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ग्लूकोज में।
बहुत ही कॉम्पैक्ट फॉर्म में इस साइकिल को समझते हैं। ये आरयूबीपी है जो प्राइमरी एक्सेप्टर है, ये सी ओ टू एक्सेप्ट करेगा, इस प्रोसेस को कार्बोक्सिलेशन कहेंगे, जिससे three P G A first stable product बनेगा। वो बाद में डिफरेंट स्टेप से, मतलब एक स्टेप में नहीं होगा, डिफरेंट स्टेप से रिड्यूस होके क्या बनाएगा, पीजीएल। अब पीजीएल के कुछ मॉलिक्यूल ग्लूकोज बना देंगे। अब ऐसे तो ये साइकिल एक बार ही चला, अब मुझे क्या करना, मतलब ये पाथ एक बार ही चला, साइकिल तो अभी कहां हुआ, एक बार ही चला। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, जो रिमेनिंग पीजीएल है उससे वापस आरयूबीपी बनाना पड़ेगा ताकि वो अगली बार और ये परफॉर्म कर सके। तो जो रिमेनिंग पोर्शन होता है उसमें ये पीजीएल से कुछ पीजीएल मॉलिक्यूल से आरयूबीपी वापस बनाया जाता है ताकि ये पूरा चले, क्योंकि आरयूबीपी से स्टार्ट होकर वापस आरयूबीपी पे आ गए तो पूरा एक साइकिल हो गया। इसलिए इसे इन सब नाम के पीछे क्या आ रहा है, C three cycle, Calvin Benson cycle, ठीक है। तो R U B P C O two add करके कार्बोक्सिलेशन से पीजीए बनाता है, फिर रिडक्शन से पीजीएल बनता है, जिसमें से कुछ मॉलिक्यूल ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाते हैं, कुछ मॉलिक्यूल वापस आरयूबीपी बना लेते हैं। ये बहुत ही शॉर्ट समरी फॉर्म में ये साइकिल था। अब अपन इस साइकिल को करेंगे कैसे, तो ध्यान से सुनना। एग्जाम में जब ये साइकिल Full description में आता है, फोर मार्क्स में आ भी सकता है, इस चैप्टर में से, इस यूनिट में से आपका एक बड़ा क्वेश्चन भी आएगा। तो अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है तो पहले आपको ये थ्योरी लिखनी है, उसके बाद अभी मैं नेक्स्ट में जो साइकिल बनाएंगे वो साइकिल अपन ड्रॉ करेंगे। वो साइकिल आ, सारे स्टेप को डिटेल में नहीं बताता, मेन मेन स्टेप को डिटेल में बताता, तो वो साइकिल ड्रॉ करेंगे। फिर जो सारे स्टेप होंगे वो अपन इक्वेशन के फॉर्म में, जैसे केमिस्ट्री में इक्वेशन लिखते हैं उस फॉर्म में वन बाय वन नोट करेंगे। इस तरीके से पूरा क्वेश्चन होगा और पूरा सी थ्री साइकिल होगा, ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं, पहले आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे करते हैं। सी थ्री साइकिल का अपन जनरल इंट्रोडक्शन देख चुके हैं। अब सी थ्री साइकिल को साइक्लिक पैटर्न में ड्रॉ कैसे करना है तो वो देखते हैं। तो देखो यहां से स्टार्ट करेंगे, जो प्राइमरी एक्सेप्टर था किसका, सी ओ टू का, जो क्या है राइबुलोज बाई फॉस्फेट, या फुल फॉर्म लिखे तो ribulose one comma five bi phosphate. कोई प्रॉब्लम नहीं, आप नोट कर लेना ये, ठीक है। और इस ये राइबुलोज बाई फॉस्फेट पे क्या ऐड होगी, सी ओ टू ऐड होगी। और इस सी ओ टू के ऐड करने के लिए एक एंजाइम चाहिएगा जिसको अपन ने क्या बोला था, रूबिस्को। अभी इस साइकिल में मैं एंजाइम के नाम नहीं नोट कर रहा हूं, सारे स्टेप को अपन वन बाय वन, और भी स्टेप्स होंगे इनके इंटरमीडिएट बीच में स्टेप, उनको अपन आगे अच्छे से नोट करेंगे और हर रिएक्शन के ऊपर उस रिएक्शन का एंजाइम नोट करेंगे, ठीक है। तो ये राइबुलोज बाई फॉस्फेट होता है, इसके सिक्स मॉलिक्यूल यूज होते हैं। और ये राइबुलोज बाई फॉस्फेट कितने कार्बन का होता है, फाइव कार्बन का होता है, ठीक है। और इसके ऊपर क्या ऐड होती है, सी ओ टू ऐड होती है। तो सी ओ टू कितनी, सिक्स सी ओ टू ऐड होती है और हर सी ओ टू कितने कार्बन की है, वन कार्बन की, ठीक है। तो यहां टोटल कितने कार्बन हो गए, six into five thirty carbon, और यहां सिक्स इंटू वन कितने हो गए, सिक्स कार्बन। थर्टी और सिक्स कितने हो गए, थर्टी सिक्स कार्बन। अब ये दोनों कार्बोक्सिलेशन से पीजीए बनाता है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड या थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड भी कह सकते हैं, ठीक है।
और इसके कितने मॉलिक्यूल बनते हैं, ट्वेल्व मॉलिक्यूल बनते हैं, और हर मॉलिक्यूल थ्री कार्बन का, तो ट्वेल्व इंटू थ्री ये भी कितने हो रहे हैं, थर्टी सिक्स, सही है ना। तो थर्टी कार्बन इसके, सिक्स कार्बन इसके, और ये थर्टी सिक्स कार्बन का। क्योंकि ये मॉलिक्यूल कितने कार्बन का है, थ्री कार्बन का है, इसलिए इस साइकिल को अपन क्या कहते हैं, C three cycle, ठीक है। अब आगे क्या होगा, ये जो पीजीए है इसका फॉस्फोराइलेशन होगा। फॉस्फोराइलेशन देखो एटीपी से एडीपी बनना या एडीपी से एटीपी बनना, दोनों ही फॉस्फोराइलेशन ही कहलाता है। तो यहां पर देखो यहां था थ्री पीजीए, बोले तो सिर्फ एक फॉस्फोरस ग्रुप जुड़ा हुआ था, और यहां हो गया one comma three di P G A. तो one comma three di P G A होगा तो क्या होगा, एक और फॉस्फोरस चाहिएगा, तो वो इनऑर्गेनिक फॉस्फोरस कहां से आता है, यहां से। तो ट्वेल्व एटीपी किसमें कन्वर्ट होता है, ट्वेल्व एडीपी में, और ये इनऑर्गेनिक फॉस्फेट यहां जुड़ जाता है, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ ट्वेल्व मॉलिक्यूल थे इसलिए यहाँ एटीपी भी कितने यूज किए, ट्वेल्व यूज किए, कोई प्रॉब्लम नहीं। और फिर क्या बन गया, वन कॉमा थ्री, या एक बीच में यहाँ पर डाई पीजीए कर देना, one comma three di P G A, ठीक है। ये भी ट्वेल्व मॉलिक्यूल का है, इसमें भी थ्री कार्बन है, तो अभी भी टोटल कार्बन कितने हैं, थर्टी सिक्स कार्बन। इसके बाद होता है रिडक्शन, और रिडक्शन कराने के लिए मुझे क्या चाहिए, रिड्यूसिंग पावर, और वो रिड्यूसिंग पावर किससे मिलती है, अपने N A D P H two से। twelve N A D P H two twelve N A D P में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे हाइड्रोजन रिलीज होती है, और वो हाइड्रोजन रिडक्शन में क्या कर ली जाती है, यूज कर ली जाती है। और जिससे देखो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, आपको केमिस्ट्री में पढ़ाया जाएगा, एसिड जो होता है वो रिड्यूस होकर एल्डिहाइड बनाता है। क्या बनाता है, एल्डिहाइड। तो यहां पर क्या हो रहा है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड वो कन्वर्ट हो जाएगा फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड, बोले तो एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। और साथ में यहां देखो one comma three di P G A था, जबकि यहां सिर्फ थ्री पीजीए, बोले तो बाकी के यहां पर हर जो मॉलिक्यूल में दो दो फॉस्फोरस लगे हुए थे, जबकि यहां एक मॉलिक्यूल में तो सिर्फ एक ही फॉस्फोरस है, तो दूसरा कहां गया। तो यहां पर साथ में इनऑर्गेनिक फॉस्फोरस भी बाहर क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। और कितने होंगे, वो भी कितने हो जाएंगे, ट्वेल्व इनऑर्गेनिक फॉस्फोरस रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। तो यह बन गया थ्री पीजीएल, इसके कितने बन गए, ट्वेल्व मॉलिक्यूल, और ट्वेल्व मॉलिक्यूल थ्री कार्बन के, तो बोले तो थर्टी सिक्स कार्बन, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखना इन थर्टी सिक्स कार्बन में से सिक्स कार्बन दो मॉलिक्यूल के फॉर्म में अलग से चैन में चले जाते हैं। तो देखो दो मॉलिक्यूल थ्री पीजीएल के, बोले तो टू इंटू थ्री कितने हो गए, सिक्स कार्बन। ये सिक्स कार्बन का एक मॉलिक्यूल किसका बना देता है, ग्लूकोज का, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर प्लांट इस ग्लूकोज को ऐसे बनाते रहते हैं और वो ग्लूकोज को सुक्रोज में कन्वर्ट करते हैं, फिर बाद में वो सुक्रोज को प्लांट किस फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं, स्टार्च के फॉर्म में, ठीक है। अब वापस इधर आते हैं, तो दो मॉलिक्यूल पीजीएल के ग्लूकोज बनाने में पार्टिसिपेट करके, अब वो कैसे होता है वो भी स्टेप बाय स्टेप होगा, अभी अपन देखेंगे।
रिमेनिंग टेन मॉलिक्यूल बोले तो थ्री कार्बन का जो टेन मॉलिक्यूल है बोले तो कितने कार्बन हो गए, थर्टी कार्बन। तो देखो यहां से स्टार्ट करते हैं वापस, यहां कितने थे थर्टी कार्बन, यहां पे भी कितने हो गए थर्टी कार्बन। तो ऐसा लगा कि ये सिक्स सी ओ टू को मैंने किस में कन्वर्ट किया, ग्लूकोज में। समझ में आ रहा है ना, क्योंकि यही सिक्स कार्बन जो एडिशनल आए थे उन सिक्स कार्बन को मैंने ग्लूकोज में निकाल दिया। अब आगे चलते हैं। अब जो रिमेनिंग पार्ट है वो उसका मोटिव ये है कि वापस क्या बना देना, आर यू बी पी, ताकि और सी ओ टू मॉलिक्यूल को क्या कर सके, फिक्सेशन हो सके। तो ये टेन मॉलिक्यूल जो होते हैं थ्री पी जी एल के एक सीरीज ऑफ रिएक्शन में ट्रांसफर होते हैं, उसमें से कुछ स्टेप यहाँ पे लिखे हुए। पहले तो ये क्या होंगे, फोर मॉलिक्यूल, देखो कितने, पांच कार्बन के, तो फाइव फोर जा कितने हो गए ट्वेंटी, और फाइव कार्बन के दो मॉलिक्यूल इसके बनते हैं, फाइव टू जा टेन, तो ट्वेंटी और टेन थर्टी कार्बन ये भी है। पांच चार मॉलिक्यूल बनते हैं जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के, दो मॉलिक्यूल बनते हैं राइबोज फाइव फॉस्फेट के, ठीक है। फिर ये दोनों कन्वर्ट हो जाते हैं किसमें, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट में। किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, यहां देखो राइबोज है और यहाँ क्या है, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाएंगे। सिक्स मॉलिक्यूल होंगे फाइव कार्बन के, बोले तो थर्टी कार्बन। अब इसमें और इसमें फर्क क्या है, ये राइबुलोज फाइव फॉस्फेट है, ये ribulose one comma five bi phosphate है, तो फॉस्फेट ग्रुप चाहिएगा, इसलिए फिर ए टी पी किसमें कन्वर्ट होगा, ए टी पी में। सिक्स ही क्यों लिए, क्योंकि यहाँ सिक्स मॉलिक्यूल है, जितने मॉलिक्यूल है उतने ए टी पी आए, यहाँ ट्वेल्व थे तो यहाँ ट्वेल्व लिए, यहाँ पे भी ट्वेल्व थे तो ट्वेल्व लिए, तो six A T P six A D P और I P में कन्वर्ट होंगे, वो I P यहाँ जोड़ के आर यू बी पी बना देंगे। इस तरीके से यह साइकिल चलेगा। अब इस साइकिल को ओवरऑल देखें तो देखो बाकी चीजें तो वापस बन गई, ठीक है, एक बार कंज्यूम हुई एक बार वापस बन गई, उनको नोट नहीं करेंगे, जो सिर्फ कंज्यूम हुई है और जो सिर्फ प्रोड्यूस हुई है उनको नोट करते हैं। तो सिक्स सी ओ टू कंज्यूम हुआ है, ए टी पी कितना चाहिए, ट्वेल्व और सिक्स एटीन ए टी पी चाहिए, twelve N A D P H two चाहिएगा, और क्या बना था, एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बना और ट्वेल्व ए डी पी और ट्वेल्व N A D P plus बना, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब एक चीज और, ये twelve N A D P H two बनाने के लिए मैंने ट्वेल्व एच टू ओ को यूज किया होगा, जिससे मेरे सिक्स ओ टू भी बनी थी, किसमें, लाइट रिएक्शन में, ठीक है। तो ये सिक्स ओ टू और इन सारे प्रोसेस में सिक्स एच टू ओ भी बनता है, ठीक है। तो ओवरऑल रिएक्शन अपन बचपन में क्या लिखते थे, six C O two, twelve H two O, C six H twelve O six, six O two और सिक्स एच टू ओ, यही लिखते थे। और ये क्यों नहीं लिखते थे, इसको अपन ऐसे लिख देते थे एक सनलाइट। समझ में आ रही है आपकी बात? तो ये अपने सी थ्री साइकिल होता है। तो एक बार सिर्फ अपन अब याद कैसे करेंगे, तो देखो याद करने का तरीका सबसे पहले सिर्फ साइकिल की ये जो कंपोनेंट है इसको याद करना है कि राइबुलोज बाइफॉस्फेट से पी जी ए बनता है, पी जी ए से one comma three di P G A बनता है, फिर one comma three di P G A से थ्री पी जी एल, फिर ये xylulose five phosphate, ribulose five phosphate, फिर राइबुलोज फाइव फॉस्फेट, फिर ribulose one comma five phosphate, ठीक है। तो पहले तो पूरा ये सर्कल याद करेंगे, याद कर लिया एक बार, फिर इनके मॉलिक्यूल याद करेंगे कि भाई ये सिक्स सी ओ टू था तो इसके भी सिक्स, क्योंकि ये थ्री कार्बन का था तो ट्वेल्व, ये भी ट्वेल्व कार्बन, ये भी sorry twelve molecule three carbon के, ट्वेल्व मॉलिक्यूल थ्री कार्बन के, दो मॉलिक्यूल यहाँ निकल गए तो पीछे दस मॉलिक्यूल थ्री कार्बन के, इसमें ये चार मॉलिक्यूल फाइव कार्बन के, दो मॉलिक्यूल फाइव कार्बन के, फिर ये सिक्स मॉलिक्यूल फाइव कार्बन के, सिक्स मॉलिक्यूल फाइव कार्बन के। एक बार ये कार्बन याद हो जाएंगे, आराम से होंगे, आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करना। फिर ये कौन कौन से स्टेप, यहाँ सी ओ टू ऐड हुई थी इसलिए कार्बोक्सिलेशन, या फॉस्फोराइलेशन हो रहा है, अब फॉस्फोराइलेशन हो रहा है तो ए टी पी को ए डी पी में कन्वर्ट कर देना, क्योंकि ट्वेल्व मॉलिक्यूल थे तो ट्वेल्व चाहिएंगे, ठीक है। यहां पर देखो एसिड था और एल्डिहाइड बन गया तो रिडक्शन हुआ, रिडक्शन हुआ तो N A D P H two को एन ए डी पी में कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि ट्वेल्व मॉलिक्यूल थे तो ये भी ट्वेल्व ट्वेल्व ले लिए, ठीक है। यहां पर कुछ हो नहीं रहा। यहाँ वापस देखो राइबुलोज फाइव फॉस्फेट से बाई फॉस्फेट बन रहा है तो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट चाहिएगा, तो फिर ए टी पी ए डी पी में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि इसके सिक्स मॉलिक्यूल थे तो इसके भी सिक्स मॉलिक्यूल चाहिए। तो इस तरीके से ये सी थ्री साइकिल चलता है, ठीक है। अब इस सी थ्री साइकिल में अपन ने ये जो लिखा है बीच में काफी स्टेप नहीं लिखे, जैसे ये पूरा स्टेप है, ये पूरा स्टेप है, ये पूरा स्टेप है, लेकिन ये इससे इसमें कन्वर्ट होना बहुत ही सारे स्टेप में होता है और ये आगे का भी बहुत सारे स्टेप होते हैं, तो वो अपन वन बाई वन रिएक्शनों के पैटर्न में नोट करेंगे, ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आप ये साइकिल अच्छे से ड्रॉ कीजिए, अच्छे से समझ के बनाइए और इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करना, ठीक है। तो पहले नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे चलते हैं। आगे लेते हैं अपन क्या करते हैं, जो अपन ने साइकिल बनाया है उसके जितने भी डिटेल में स्टेप है वो सी थ्री साइकिल का डिस्क्रिप्शन भी कहलाएगा। जब एग्जाम में आपको सी थ्री साइकिल डिस्क्राइब करना होगा तो इसी तरीके से सारे स्टेप लिखने होंगे, तो वो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप है फॉस्फोराइलेशन ऑफ राइबुलोज मोनोफॉस्फेट। तो देखो राइबुलोज जो फाइव फॉस्फेट होता है वो फॉस्फोपेंटोकाइनेज एंजाइम की प्रेजेंस में क्या करता है, ribulose one comma five biphosphate में कन्वर्ट होता है। अपन ने साइकिल यहां से स्टार्ट किया था जो कि क्या था, प्राइमरी सी ओ टू एक्सेप्टर। तो ये कैसे बनता है, जब राइबुलोज फाइव फॉस्फेट पे क्या होता है, हर एक मॉलिक्यूल पे एक एक फॉस्फोरस जुड़ता है और वो फाइव फॉस्फेट से वन कॉमा फाइव बाई फॉस्फेट में कन्वर्ट होता है। देखो एंजाइम का नाम कैसे याद रखेंगे, जहां पे भी ए टी पी ए डी पी में कन्वर्ट होता है या ए डी पी ए टी पी में कन्वर्ट होता है वो एंजाइम होता है काइनेज। क्या होता है, काइनेज। तो अगर ये पूरा ना याद रहे तो काइनेज तो लिखे आप। अब क्योंकि ये फॉस्फ राइबुलोज फॉस्फेट पे काम कर रहा है, राइबुलोज पांच कार्बन का होता है और फॉस्फेट ग्रुप भी लगा हुआ है, इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा, फॉस्फोपेंटोकाइनेज। जब पेंटो क्या डिनोट कर रहा है कि ये पांच कार्बन पे लगा हुआ है। यही अभी अगर छह कार्बन का होता तो ऐसे लिखते हैं फॉस्फोहेक्सोकाइनेज, ठीक है। तो ये अपने और सिक्स ए टी पी से सिक्स ए डी पी क्यों, सिक्स क्यों, क्योंकि इसके कितने मॉलिक्यूल होते हैं, सिक्स मॉलिक्यूल, इसके भी कितने बनेंगे सिक्स। ये मैंने स्क्वायर में जो भी लिखे हैं वो मॉलिक्यूल के नंबर है और नीचे ग्रीन कलर में मैंने कार्बन के नंबर भी लिख दिए। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, कार्बोक्सिलेशन होगा राइबुलोज बाइफॉस्फेट का। इस पे क्या होगा, रूबिस्को की प्रेजेंस में क्या होगी, सी ओ टू जुड़ेगी और ये सिक्स फाइव या थर्टी और सिक्स कार्बन, ये थर्टी सिक्स कार्बन जो होते हैं थ्री कार्बन के ट्वेल्व मॉलिक्यूल पीजीए में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसको क्या कहते हैं, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर ये फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो होता है इस पे क्या होता है, ये थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है, हर एक मॉलिक्यूल पे एक एक फॉस्फोरस और लगेगा, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट ग्रुप और लगेगा, तो वो लगेगा तो थ्री पीजीए से क्या बन जाएगा, one comma three di P G A, ठीक है। और ये देखो इस पे भी क्या चाहिएगी, एटीपी चाहिएगी, तो एटीपी एडीपी में कन्वर्ट होगा। अब क्योंकि देखो मैंने अभी बोला कि जो भी भी एटीपी एडीपी हो तो काइनेज, तो ये भी काइनेज, ये किस पे है, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड पे है, तो इसे क्या कहेंगे, फॉस्फोग्लिसरिक काइनेज, ठीक है। एटलीस्ट काइनेज तो जरूर याद रखें आप। फिर है रिडक्शन, जो ये पीजीए बना है वन थ्री डाई पीजीए, इसमें एक काम तो ये होगा कि one comma three di P G A, हर मॉलिक्यूल पे दो दो फॉस्फेट ग्रुप है, एक फॉस्फेट का ग्रुप निकल जाएगा। तो यहाँ ट्वेल्व मॉलिक्यूल थे तो यहाँ ट्वेल्व फॉस्फेट के इनऑर्गेनिक फॉस्फेट निकल जाएगा, ठीक है। अब जो पीछे जो बचा है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, वो जो है एसिड जो है वो एल्डिहाइड में रिड्यूस होगा। रिड्यूस होने के लिए हाइड्रोजन चाहिए, इसलिए N A D P S to N A D P plus में कन्वर्ट होगी, क्योंकि हाइड्रोजन जो हो रही है वो काम आ रही है। तो रिडक्शन जो कि रिडक्शन या ऑक्सीडेशन अगर हाइड्रोजन से हो तो उन सारे एंजाइम को कहते हैं डीहाइड्रोजिनेज। क्योंकि ये तीन कार्बन वाले पे हो रहा है इसलिए इसे क्या कहेंगे, triose phosphate dehydrogenase. At least आप डीहाइड्रोजिनेज याद रखें, ठीक है। ट्वेल्व मॉलिक्यूल इसके भी और ट्वेल्व मॉलिक्यूल इसके भी। अब देखो ये थ्री पीजीएल के जो ट्वेल्व मॉलिक्यूल बने, इन ट्वेल्व मॉलिक्यूल में से दो मॉलिक्यूल तो यूज किए जाएंगे ग्लूकोज फॉर्मेशन में, और रिमेनिंग टेन मॉलिक्यूल यूज किए जाएंगे ये राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के वापस रीजनरेशन में, ताकि ये स्टेप वापस से चल सके, ठीक है। तो पहले अपन देखते हैं कि ट्वेल्व जो पीजीएल के मॉलिक्यूल से थे उनमें से टू पीजीएल के मॉलिक्यूल से ग्लूकोज कैसे बनता है। तो देखो ये थ्री पीजीएल के दो मॉलिक्यूल और ये क्या करता है, डीएचएपी में कन्वर्ट हो जाता है। देखो पीजीएल की फुल फॉर्म मैंने यहां लिख दी है फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, और डीएचएपी की भी लिख दिया di hydroxy acetone phosphate. Basically दोनों ही तीन तीन कार्बन की शुगर है। इसमें एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप होता है और इसमें क्या होता है, कीटोन फंक्शनल ग्रुप। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप जब केमिस्ट्री पढ़ेंगे बायोमोलिक्यूल, तो उस वाले चैप्टर में तीन कार्बन की शुगर, वो भी कीटोन वाली, एल्डिहाइड ग्रुप वाली आएगी, तो अभी से याद करें। तो ये एक तीन कार्बन की शुगर है जिसमें एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है, ये एक तीन कार्बन की शुगर है जिसमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप है, और ये दोनों एक दूसरे में आपस में कन्वर्ट हो सकती है क्योंकि एक दूसरे के आइसोमर है। यही वजह है कि इनके एंजाइम का नाम क्या लिखा हुआ है, आइसोमरेज, क्योंकि ये तीन कार्बन का है और फॉस्फोरस लगा हुआ है, इसलिए इसे क्या कहेंगे, फॉस्फोट्रायोज। ट्रायोज बोले तो तीन कार्बन, फॉस्फोट्रायोज आइसोमरेज। एंजाइम के नाम को थोड़ा फोकस करेंगे तो अच्छे से लर्न होंगे, ठीक है।
तो थ्री पीजीएल डीएचएपी में, डीएचएपी थ्री पीजीएल में इंटर कन्वर्जन होता रहता है। अब ये जो तीन कार्बन का ये जो शुगर है वो एल्डोलेज एंजाइम की प्रेजेंस में एक मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होता है, किसके, fructose one comma six diphosphate के एक मॉलिक्यूल में। क्यों? क्योंकि वो सिक्स कार्बन का, ये दोनों कितने कार्बन के थे, थ्री थ्री कार्बन के, तो थ्री टू जा सिक्स, तो सिक्स कार्बन का एक मॉलिक्यूल बन गया। अब ये fructose one comma six diphosphate में से एक फॉस्फेट, ये H three P O four निकल जाएगा और इस एंजाइम को कहेंगे फॉस्फेटेज, क्योंकि फॉस्फेट ग्रुप निकल रहा है। तो फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट की जगह फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट फॉस्फेट रह जाएगा। अब फ्रुक्टोज जो है वो फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट जो है वो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट होता है। अब इन दोनों में भी वही फर्क है जो इन दोनों में, ये दोनों ही छह कार्बन की शुगर है, ठीक है। फ्रुक्टोज जो होती है उसमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप होता है, जबकि ग्लूकोज जो होती है उसमें एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप होता है। अगेन ये एक दूसरे के आइसोमर है, इसलिए एंजाइम का नाम क्या लिखा, आइसोमरेज। अगर इसी तरीके से लिखना चाहे तो यहां लिख सकते हैं फॉस्फो हेक्सो आइसोमरेज, क्योंकि कितना छह कार्बन का है और इधर तीन था तो फॉस्फो ट्रायोज आइसोमरेज। अगेन अगर ये पूरा याद ना रखे तो आइसोमरेज तो याद रखे, इधर भी आइसोमरेज। फिर ये ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है उसमें से एक फॉस्फोरस और निकल जाएगा, पीछे क्या बचेगा, ग्लूकोज, और ये भी एंजाइम फॉस्फेटेज है, इधर भी H three P O four निकला था तो फॉस्फेटेज, इधर भी फॉस्फेटेज। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जब अपन रेस्पिरेशन करेंगे तो रेस्पिरेशन का फर्स्ट स्टेप जो होता है जिसको ग्लाइकोलाइसिस कहते हैं, उस ग्लाइकोलाइसिस स्टार्ट होता है ग्लूकोज से, फिर ग्लूकोज से बनता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, फिर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, फिर फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट, फिर उससे थ्री पीजीएल और डीएचएपी। इसका मतलब ये वाले जो स्टेप है वो उस ग्लाइकोलाइसिस के जस्ट उल्टे ऑर्डर में। यही वजह है कि ऑल these reaction जो होती है वो अपोजिट सीरीज ऑफ ग्लाइकोलाइसिस है, इसलिए इन सारी रिएक्शन को ग्लाइकोलाइटिक रिवर्सन भी कहते हैं। इस नाम से भी आपके ये क्वेश्चन आ सकता है कि ग्लाइकोलाइटिक रिवर्सन वाली रिएक्शन लिखो, तो ये लिखनी है, जो कि बेसिकली क्या बनाती है, ग्लूकोज फॉर्मेशन करती है, और किसका पार्ट है, सी थ्री साइकिल का एक पार्ट है। एक पार्ट और रहेगा, ये अपन ने टू मॉलिक्यूल जो थे थ्री पीजीएल के उससे ग्लूकोज बना लिया। अब रिमेनिंग टेन मॉलिक्यूल जो है थ्री पीजीएल के उससे क्या बनेगा, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट बनेगा। वो कैसे बनता है वो अभी अपन करते हैं, पहले आप ये नोट कर लीजिए। लास्ट रिएक्शन लेते हैं, regeneration of ribulose five phosphate. Ribulose five phosphate वापस कैसे बनता है, तो देखो जो twelve P G A three P G A L molecule थे उसमें से two P G A L molecule glucose formation में काम आ गए। रिमेनिंग टेन जो थ्री पीजीएल मॉलिक्यूल होते हैं उनसे सीरीज ऑफ रिएक्शन के बाद में क्या बनता है, सिक्स मॉलिक्यूल बनते हैं किसके, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के, ठीक है। तो वो अपन को करना है, तो उसको सीरीज ऑफ रिएक्शन के हिसाब से भी कर सकते हैं, जैसे कि आपकी बुक में दे रखा है, आप एक बार समझ लीजिए, चाहे तो आप इस तरीके से नोट करना, चाहे तो आप अपनी बुक में से वो सीरीज ऑफ रिएक्शन लिख लेना, ठीक है। तो देखो जो टेन मॉलिक्यूल है थ्री पीजीएल के, उनको अपन चार पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, two molecule, four molecule, two molecule और टू मॉलिक्यूल। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये फोर मॉलिक्यूल से स्टार्ट करते हैं। जो थ्री पीजीएल के फोर मॉलिक्यूल होते हैं वो आइसोमरेज, ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमरेज से क्या बनाते हैं, डीएचएपी। ये अपन पहले भी कर चुके हैं, डीएचएपी थ्री पीजीएल एक दूसरे में कन्वर्ट होते रहते हैं। ठीक है, तो ट्रायोज फॉस्फेट आइसोमरेज से ये क्या बनाते हैं, डीएचएपी। अब इसके भी कितने मॉलिक्यूल बनेंगे, फोर। इसको भी अपन दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, दो मॉलिक्यूल ऊपर और दो मॉलिक्यूल नीचे। अब देखो ये दो मॉलिक्यूल थ्री पीजीएल के और ये दो मॉलिक्यूल डीएचएपी के, ये आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, दो मॉलिक्यूल बनाते हैं फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट के, एल्डोलेज एंजाइम की प्रेजेंस में। ये भी अभी अपन ने किया था। ठीक है, देखो अक्सर थोड़े से स्मॉल है लेकिन आप थोड़ा फोकस करना, मुझे ये एक बोर्ड पे बनाना था इसलिए थोड़े से स्मॉल लेटर्स लिखे, लेकिन आप फोकस करना, मैं एक बार वापस रीड कर दूंगा सारे ताकि आपको नोट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दो मॉलिक्यूल जो थे D A three D H A P के और दो मॉलिक्यूल थ्री पीजीएल के एल्डोलेज एंजाइम की प्रेजेंस में क्या बनाते हैं, टू मॉलिक्यूल बनाते हैं फ्रुक्टोज वन सिक्स डाइफॉस्फेट के। ये वाली रिएक्शन अभी अपन ने ग्लूकोज फॉर्मेशन में भी की थी। ठीक है, फिर उसमें से एक फॉस्फेट फॉस्फेट ग्रुप निकल जाता है फॉस्फेटेज एंजाइम की प्रेजेंस में, और ये दो मॉलिक्यूल दो मॉलिक्यूल बनाते हैं फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट के, क्योंकि एक निकल गया, पहले वन सिक्स डाइफॉस्फेट था, अब सिर्फ सिक्स फॉस्फेट है। ये वाली रिएक्शन भी अभी अपन ने की थी। ठीक है, इसके बाद अलग है देखो, उसके बाद ये दो मॉलिक्यूल जो डीएचएपी के है, ये वाले दो मॉलिक्यूल और दो मॉलिक्यूल ये ग्लूकोज के, ये दोनों आपस में मिलकर दो अलग शुगर बनाते हैं। ये जितने भी मॉलिक्यूल दिख रहे हैं सब शुगर के मॉलिक्यूल है, अलग अलग कार्बन की शुगर है। तो देखो यहाँ पे टोटल कार्बन कितने हैं, देखो जो फ्रुक्टोज जो होता है वो अपना कितने कार्बन का होता है, सिक्स कार्बन का होता है। कितने कार्बन का होता है, सिक्स कार्बन का। ठीक है, और इसके कितने मॉलिक्यूल है, दो मॉलिक्यूल, तो सिक्स टू जा कितने होते हैं, ट्वेल्व। ठीक है, और ये कितने कार्बन का था, थ्री, थ्री टू जा कितने होते हैं, सिक्स, ट्वेल्व और सिक्स कितने हुए, एटीन कार्बन। इस एटीन कार्बन के ये दो कंपाउंड से दो तरह की शुगर बनती है। दो मॉलिक्यूल बनते हैं किसके, five carbon sugar xylulose five phosphate के, और दो मॉलिक्यूल बनते हैं four carbon sugar erythrose four phosphate के। तो देखो फोर टू जा एट और फाइव टू जा टेन, टेन और एट कितने हो गए, एटीन, बराबर चल रहे। एक और चीज, अब यहाँ पर दो नए नाम आए, उनको अच्छे से लर्न करें, केमिस्ट्री में भी काम आएंगे। अगर पूछे पांच कार्बन की शुगर, तो जाइलुलोज एक फाइव कार्बन की शुगर है जिसमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप होता है। अगर किसी के पीछे एक जैसे नाम हो, जैसे जाइलुलोज और जाइलू जाइलोज, तो उन दोनों में से जो जाइलुलोज लूलोज करके होगा उसमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप होगा, और जो डायरेक्ट दे रखा होगा उसमें एल्डिहाइड। जैसे राइबोज और राइबुलोज, तो राइबोज तो होगी एल्डिहाइड और राइबुलोज क्या होगा, कीटोन। ठीक है, तो ये कीटोन वाली पांच कार्बन की शुगर है। इरिथ्रोज क्या होगी, फोर कार्बन की शुगर होगी। देखो यह इरिथ्रोज लिखा हुआ है, इसका मतलब ये एल्डिहाइड है। अगर इरिथ्रुलोज लिखा होता तो कीटोन वाली होती।
और कितने कार्बन की, फोर कार्बन की। ये सारे नाम आपके बायोमोलिक्यूल केमिस्ट्री में भी आएंगे, इसीलिए मैं फोकस करके कह रहा हूं अच्छे से लर्न करें इनको, ठीक है। तो ये दोनों हो गए। अब देखो ये जो फोर कार्बन के दो मॉलिक्यूल है इरिथ्रोज के, और ये दो मॉलिक्यूल किसके, थ्री पीजीएल के, ये दोनों आपस में मिलकर ट्रांस एल्डोलेज एंजाइम की प्रेजेंस में pseudo heptulose one comma seven diphosphate बनाते हैं। अब एक मिनट ध्यान से सुनना, इसके देखो मॉलिक्यूल दो मॉलिक्यूल है, फोर कार्बन है, तो फोर टू जा कितने हुए एट, कोई प्रॉब्लम नहीं, एट कार्बन ये हो गए। और ये दो मॉलिक्यूल थ्री कार्बन के, तो थ्री टू जा सिक्स, एट और सिक्स कितने हो गए फोर्टीन, और ये दो मॉलिक्यूल कितने हैं सेवन कार्बन के, सेवन टू जा फोर्टीन, बराबर चल रहे हैं ना। तो ट्रांस एल्डोलेज एंजाइम की प्रेजेंस में इरिथ्रोज फोर फॉस्फेट के दो मॉलिक्यूल और दो मॉलिक्यूल थ्री पीजीएल के आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, pseudo heptulose one comma seven diphosphate. और जो उस वन कॉमा सेवन में से एक फॉस्फेट निकल जाता है, ये निकलना ऐसे इधर भी हुआ था, फॉस्फेटेज एंजाइम कहते हैं, ये चार पांच बार नाम आ चुका है, फॉस्फेटेज एंजाइम कहेंगे, जिसे वन कॉमा सेवन से क्या बन जाएगा, सुडो हेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट। कोई प्रॉब्लम नहीं। एक इंपॉर्टेंट चीज और, ये कितने कार्बन की शुगर है, सेवन कार्बन की शुगर है। सी थ्री साइकिल में सेवन कार्बन की सिर्फ ये एक ही शुगर पार्टिसिपेट करती है। कोई कंपटीशन एग्जाम में भी क्वेश्चन आ सकता है। एक और चीज, क्योंकि ये सुडो हेप्टुलोज है तो ये सेवन कार्बन की शुगर है, और वो भी कौ, कौन सी, कीटोन फंक्शनल ग्रुप वाली। आगे चलते देखो, सुडो हेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट के ये सेवन कार्बन के दो मॉलिक्यूल और और ये जो दो मॉलिक्यूल रह गए किसके, पीजीएल के, ठीक है, ये दोनों आपस में टोटल कंबाइन करते हैं कितने कार्बन होते हैं, तो देखो सेवन टू जा फोर्टीन और थ्री टू जा सिक्स, फोर्टीन और सिक्स कितने हो गए ट्वेंटी। उन ट्वेंटी कार्बन और इन दो मॉलिक्यूल से आपस में मिलकर ट्रांस कीटोलेज एंजाइम की प्रेजेंस में दो तरह की शुगर बनती है। एक पांच कार्बन की जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट बनता है और एक दो कार्ब सॉरी पांच कार्बन के दो मॉलिक्यूल जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के बनते हैं और पांच कार्बन के दो मॉलिक्यूल राइबोज फाइव फॉस्फेट के बनते हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं। इसमें देखो फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, ये भी ट्वेंटी हो गए, कोई तकलीफ नहीं है। ये फोर्टीन और सिक्स ट्वेंटी हो रहे थे, ये टेन और टेन ट्वेंटी हो गए। यहां से बन गए, किस किस से बने, सुडो हेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट और थ्री पीजीएल के दो मॉलिक्यूल आपस में मिलकर ये दो प्रोडक्ट बनाते हैं ट्रांसकीटोलेज एंजाइम की प्रेजेंस में। आपकी बुक में ऐसे रिएक्शन दे रखी है, ठीक है। अब देखो दो मॉलिक्यूल ये जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के और दो मॉलिक्यूल ये जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट के सेम है, टोटल कितने हो गए four molecule. Four molecule xylulose five phosphate के जो कि पांच कार्बन के है, फॉस्फोपेंटो एपिमरेज एंजाइम की प्रेजेंस में फोर मॉलिक्यूल बनाते हैं किसके, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के। किसके बनाते हैं, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के, कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये जो दो मॉलिक्यूल थे, दो मॉलिक्यूल राइबोज फाइव फॉस्फेट के फॉस्फोपेंटो आइसोमरेज एंजाइम की प्रेजेंस में दो मॉलिक्यूल बनाते हैं राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के।
तो चार मॉलिक्यूल तो इससे बन गए, दो इससे बन गए, तो टोटल कितने बन गए, सिक्स मॉलिक्यूल। किसके, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के, जो अपन को बनानी थी। एक चीज यहां पर फिर नोट करने लायक है, राइबुलोज और राइबोज। राइबोज बोले तो एल्डिहाइड शुगर, राइबुलोज बोले तो कीटोन शुगर। और ये भी पांच कार्बन की, ये भी पांच कार्बन की। यही वजह है इनका यहाँ पर जो एंजाइम का नाम है वो क्या है, पेंटो आइसोमरेज, क्योंकि आइसोमर बन रहा है। पांच कार्बन का था तो पेंटो, फॉस्फो क्यों लगाया, क्योंकि फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हुआ था। यहाँ पे भी पांच कार्बन था तो फॉस्फो पेंटो, लेकिन ये आइसोमर तो है नहीं, इसलिए एपिमरेज लिखा है। इस तरीके से इस सीरीज ऑफ रिएक्शन से क्या होता है, सिक्स मॉलिक्यूल बन जाते हैं राइबुलोज फाइव फॉस्फेट से। अब ये वापस स्टार्टिंग से आगे क्या सी थ्री साइकिल वापस शुरू से स्टार्ट कर सकता है, ठीक है। इस तरीके से अपना सी थ्री साइकिल कंप्लीट होता है। पूरा सी थ्री साइकिल के डिस्क्रिप्शन में आगे की स्टार्टिंग की थ्योरी, वो साइकिल और ये पीछे का जो भी डिस्क्रिप्शन था रिएक्शन के फॉर्म में वो नोट करना है। ये जो है ये आप बुक में से रिएक्शन के पैटर्न में भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। ऐसे नोट करोगे मेरे हिसाब से तो मॉलिक्यूल का अच्छे से समझ में आएगा, कौन से मॉलिक्यूल, कितने मॉलिक्यूल कहां से है, ठीक है। फिर आपकी इच्छा जो आपको। तो इस तरीके से अपना सी थ्री साइकिल कंप्लीट होता है, जो कि Dark Reaction का एक Dark Reaction का एक तरीका था, पार्ट नहीं एक तरीका था जो सी थ्री साइकिल होता है, जिससे अपने क्या बनता है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल बनता है, ठीक है। और इस तरीके से अपना ये सी थ्री साइकिल कंप्लीट होता है। और इस वीडियो के पार्ट को भी अपन यहाँ क्या करते हैं, एंड करते हैं। तो आप खूब सारा हार्डवर्क कीजिए और इस साइकिल को अच्छे से अभी ही लर्न कर लीजिए, बाद के लिए नहीं छोड़ें कि बाद में करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आप खूब सारी मेहनत करेंगे, खूब खुश रहेंगे, खूब मस्त रहेंगे। Thank you for watching.